मासकार मित्रों, मैं नितीश भारदवाज, आज सुबा से मुझे बहुत सारे अपने मित्र, मेरे फैन्स और मीडिया के मित्र फोन करके पूछ रहे हैं कि क्या आज की कोरोना की स्थिती में इस आपदा में महा भारत प्रासंगिक है? क्या महा भारत का कोई एक पन्ना ऐसा है, कोई एक प्रिष्ठ ऐसा है, जिससे हम कोई सीख ले सके तो मित्रों है, वो कौन सा प्रिष्ठ है? वो अध्याय है आदि पर्व के अंत में जब महराज धितराष्ट्र पांडवों को खांडव वन देते हैं, बंजर धर्ती और एक व अरण्या और कहते हैं, जाओ अपनी नवीन शुरुवात करो, अपना जो नवीन राज्य है, उसकी शुरुवात वहाँ से करो, वहाँ बंजर धर्ती है और खांडव वन है, खांडव वन जो आज का मेरट है, उसका नाम खांडव इसलिए था कि खांड मतलब मधू, उसमें महुआ के बहुत सारे पेड थे, और महुआ के पेड आप जानते हैं, जब उसके फूल आते हैं, तो पूरा आसमंत जो है, वातावरण जो है, वो मधूर, मधूरता से भर जाता है, ये वन इक्शुमती नदी के किनारे पर था, वहाँ बहुत सारे प्राणी, पशु, पक्शी, साप, कच्छुए, मचली, जलाशे, सब कुछ था, और उसके राजा थे, राजा तक्शक, नाग राज तक्शक, तो जब ये दिया, तो अरजुन और कृष्ण वहाँ चले गए, और सोच रहे थे, अरजुन पूछ रहे थे कि अब क्या करें, इसको कैसे करें, ये तो वन है, बंजर धर्ती है, ये वन की भूमी भी अपने को चाहिए, लेकिन इसको कैसे करें, यहाँ पे कैसे हम इंदरप्रस्त बनाएंगे, तो अगनी देव उनके पास आये और उनने कहा कि मैं साथ बार प्रयास कर चुका हूँ इ इसको प्रजवलित करना चाहता हूँ, इंदरदेव वरुन की वर्षा कर देते हैं और उसको आपको बुझा देते हैं, तो आप मेरी मदद करें, ये मेरे लिए आवश्यक है करना, तो अरजुन ने सोचा, मैं भी तो यही सोच रहा था, ये जो वन है, ये जल जाये, तो में प्रसन हो गए और वरुन देव ने कहा कि क्या चाहिए, उन्होंने कहा मुझे एक ऐसा धनुष्य चाहिए, जिस पर बाण लगाते ही, जहां मेरा बाण जाना चाहिए, वही जाए, एक अलौकी दिव्य धनुष्य चाहिए, फिर मुझे दो तरकश चाहिए, अक्षै य जिसके बान कभी खतम ही ना हो और एक ऐसा रत चाहिए जो मन की गती से भी तेज दोड़े तो वरुन देव ने उनको गांडीव धनुश दिया अक्षय तरकश दिये दो और वो अलौकिक रत दिया जिसको बाद में आपने महाभारत के भारती युद्ध में देखा जिसका सार रत्य किया स्वयम भगवान कृष्ण ने फिर जब ये मिला तो उन्होंने अगनी से कहा अगनी देव आप इसको भस्म कीजिए अगनी देव ने जब उसको वन को भस्म किया तब तक्षक राज महा नाग राज नाग राज तक्षक महा पर नहीं थे वो कुरुक्षेत्र गय गर्दन जल रही है आँख जल रही है बसमसात होने लगा सब कुछ पक्षी उड़ने लगे जैसे ही प्राणी भागने लगे पक्षी उड़ने लगे अरजुन ने अक्षए य तरकष से बान निकाल कर उस गती से गांडीव से बान चलाए कि सब को मार दिया संगहार कर दिय पूरा सब कुछ जल गया उसमें जलाशे थे उसका पानी पानी जलाशे का पानी सूख गया कच्छुए मर गये मचलिया मर गई सब कुछ मर गया पेड़ पौधे जल गए तक्षक का बेटा अश्वसेन मया नाम का असुर जिसके माध्यम से जिसकी सहायता से कृष्ण जी ने मया सभा बनाई इंदरप्रस्थ में बाद में और चार पंची इतने ही बचे छे लोग उसके उपर इंदरप्रस्थ खड़ा हुआ निर्मान हुआ लेकिन प्रतिशोद की ज्वाला में तक्षक तहक रहा था प्रतिशोद लेना चाह रहा था वो रुका भारती युद्ध खतम होने तक रुका पांडव स्वर्गा रोहन पर चले गए तब तक रुका राजा परिक्षित बना हस्तिनापुरका तब जाकर तक्षक ने उसे काटा दंश किया डंख मारा और राजा परिक्षित मर गया अपने पिता को मरदा हुआ देख प्रतिशोद की ज्वाला में धदक उठा उसका बेटा जनमेजए उसने एक ऐसा यग्या याग यग्या का अरंब किया पूरे आर्या वर्थ से हर वन से नईमी शारन्य काम्यक वन हर वन से उसने सर्पों को एकत्रित करके उस अगनी में यग्या के डाल दिया मार दिया उसको उस क्रोध को देखकर रिशी वैशम पायन ने उसे बिठाया और जनमेजए को महाभारत की कथा सुनाना अरंब किया उसका प्रयोजन कई प्रयोजन थे जीवन यापन कैसे करना है कलियुग में जीवन यापन कैसे करना है ये वो राजा जनमेजए को बताना चाह रहे थे शान्ती से कैसे जीवन यापन करना है प्रतिशोद का अंत नहीं है आज क्या हम यही नहीं कर रहे हैं आज जहां पूरा हारत लॉकडाउन में है सड़क पर कोई नहीं है ना कोई वाहन है ना मनुष्य है इकका दुक्का छोड़कर जो डंडे खा रहा है आज देखिए दिल्ली के बाहर यूपी के रोड़ पर हर्याना की रोड़ पर नील गाये दिख रही है आज आपको सांबर दिख रहे है बारा सिंगा आज आपको चीतल दिख रहे हैं इसका अर्थ क्या है हमने इनके वन नेस्तनाबूद करके अपने शहरों को बसाया है और अपने राष्ट्रिय महामारगों को बनाया है आज हम यही कर रहे हैं पेड़ों को काट रहे हैं अनाधुन काट रहे हैं कोई पेड लगा नहीं रहा है यह रुकना चाहिए यदि यह नहीं रुका यह सीख है महाभारत की इस अध्याय की खांडववन के अध्याय की यह प्रासंगिक है आज के लिए यदि यह नहीं रुका तो जिस दिन प्रकृती का कोप होगा प्रकृती मात्र एक छोटी सी करवट लेगी बस थोड़ी सी इतनी सी बास वो रिक्टर स्केल होगा दस और जिस तरह से डाइनासौर्स का यूग खतम हो गया समाप्त हो गया यह मानववण्श समाप्त हो जाएगा कुछ नहीं बचेगा महा भारत के इस खांडववन इस अध्याय का इस कहानी की प्रासंगिक्ता यह है कि आज हम सीख लें प्रकृती के साथ संतुलन बना के रहना सीख लें उसकी हार्मनी में जीना सीख लें पशू पक्षी प्राणी तितलियां मदुमक्खियां हर एक जीव उसके जीवन का आदर संमान करना सीख लें को एक्जिस्टन्स सीख ले, लेट एंड लिव की भावना को सीख ले, हमको विकास चाहिए है, विकास किसको नहीं चाहिए, हमको प्रगतशील बनना है, लेकिन उसके साथ में इन सब की भी रक्षा करनी है, यदि हमने ये नहीं किया, इन सब की रक्षा नहीं की, इनके साथ मिल जुल कर रहना नहीं सीखा, तो प्रकृती सुनामी भेज देगी, खुकम्प भेज देगी, और बहुत अगर कृद्ध हो गई प्रकृती, तो बस रिक्टर स्केल पर दस की एक करवट, और आप और हम इसके लिए आज इस लॉकडाउन में ध्यान कीजिए, मेडिटेशन कीजिए, अपने अंदर जहांक कर देखिए हम क्या कर सकते हैं, हम कहां गलत थे, और वो नया आचरण दिखाईए, इस लॉकडाउन के बाद हमको नवीन भारत का निर्मान करने का ये सुनेरा अफसर है, इसलिए मानिय प्रधान मंत्री जी के जो दो की वर्ड्स हैं, दो सैयम और संकल्प, उसके साथ में मैं जोड़ना चा रहा हूँ, स्वाध्याए, स्वाध्याए करना है हमको ताकि हम एक बहतर इंसान बने, बहतर मनुष्य बने, जो प्रेम करना जानता है, जो शान्त रहना जानता है, यहाँ पर आज यह जो अपने अगल बगल में शान्ती है, कोई हौन नहीं बजा रहा है, पैंपू, पैंपू, यह जो शान्ती है, इस शान्ती से प्रेम करना सीखिए, इस शान्ती को अपने रिदय में, अपने मस्तिश्क में, अपने रिदय में लाना सीखिए, ताकि हम इसी शान्ती को लॉकडाउन के बाद अपने अगल बगल में वातावरण में प्रसारित कर सके उससे ये मनुश्यवंश शान्त होगा इसी में मनुश्यता का भला है स्वाध्याय करना है हमको ताकि हम एक बहतर इंसान बने बहतर मनुश्य बने जो प्रेम करना जानता है जो शान्त रहना जानता है यहां पर आज यह जो अपने अगल बगल में शान्ती है कोई हौन नहीं बजा रहा है पैंपूं पैंपूं यह जो शान्ती है इस शान्ती से प्रेम करना सीखिए इस शान्ती को अपने रिदय में अपने मस्तिश्क में ताकि हम इसी शान्ती को लॉकडाउन के बाद अपने अगल बगल में वातावरण में प्रसारित कर सकें। उससे ये मनुश्यवंश शान्त होगा। इसी में मनुश्यता का भला है। इतना मैंने समझा है। ये मैं करना चाहता हूँ और आप सबसे अपील करता हूँ, निवेदन करता हूँ, करबद निवेदन करता हूँ कि ये कीजिए सैयम, संकल्प और स्वात्याए। नमस्कार।